Hello guys, wealth express में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार Breakout stock लेके आया हूँ जो आप कल कल यानी कि 8 मई 2024 को अगर वो लेवल के आसपास वो stock मिलते हैं तो वो stock में अच्छी रैली आ सकती है। उससे पहले गाइस, आज देखा होगा कि मार्केट में मिड कैप, स्मॉल कैप और निफ्टी में भारी भरकम गिरावट आ गई। उसकी वजह से बहुत सारे stock अच्छे खासे करेक्शन मोड में अभी चल रहे हैं। तो गाइस देखो, स्टॉप लॉस होना वो पार्ट ऑफ ट्रेडिंग है, तो वो आपका होगा ही होगा, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ आप कितना सर्वाइव कर पाते हो और आप कितना डिसिप्लिन के साथ ट्रेड ले पाते हो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बैक टू बैक दो चार स्टॉप लॉस हो जाते हैं तो वहाँ पे वो स्टॉप कर देते हैं, उसके बाद वेट एंड वॉच करते हैं मार्केट रिवर्स का। ऐसा नहीं होता, अगर आपको सही लेवल पे कोई stock मिलता है तो आपको ये प्रोसेस चालू रखनी पड़ेगी। जैसे कि अपने अगर स्टॉक सिलेक्शन आपको पता होगा, परसों अपने दिया था एक एस एम एस फार्मा जो ओपन प्राइस पे ही बोला था, कल 202 के आसपास ओपन प्राइस था, क्लियर कट 190 का स्टॉप लॉस था। तो आज देखोगे तो stock 194 तक आया था, लेकिन वहां से बाउंस बैक पर करके 212 का हाई भी मारा था। तो अगर आपके लेवल सही होंगे तो आपके स्टॉप लॉस होने के चांसेस बहुत कम होंगे, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अभी अपने कल का परफॉर्मेंस देख लेंगे। तो पहला stock था आरबीए जो 103 के आसपास बाय बोला था 99 का, और उसके फिर नीचे 10 पैसा स्टॉप लॉस था। तो 102.5 अभी चल रहा है, तो वो रनिंग है। रनिंग का ये मतलब होता है कि <clears throat> अपना स्टॉप लॉस हुआ नहीं है और टारगेट भी नहीं आया, तो वो रनिंग में काउंट होता है। गेल अपना 195 पे बाय बोला था, 190 का स्टॉप लॉस था, वो ट्रिगर नहीं हुआ, 193 के आसपास अभी चल रहा है, तो वो भी रनिंग है। दीपक नाइट्रेट में दो पच्चीस सौ पचास के आसपास बाइंग बोला था, 2500 स्टॉप लॉस था, जो आज ट्रिगर हो गया, तो वहाँ पे अपना स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। नेशनल नेस्ले इंडिया गिरावट में बाय बोला था, लेकिन stock इतना स्ट्रांग था कि वो नीचे थोड़ा भी नहीं आया, तो वो अपना नॉट एक्टिव है, भले कि stock अच्छा परफॉर्मेंस दिया आज, लेकिन अपना कॉल एक्टिव नहीं है लॉजिकली, क्योंकि अपने गिरावट में बाय बोला था, तो वो अपना नॉट एक्टिव काउंट करेंगे। तो ये हो गया कल का परफॉर्मेंस। अभी मैं आपको 8 तारीख के चार stock बताऊंगा जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। तो गाइस उसमें पहला stock रहेगा SHK, यानी कि एस एच केलकर stock का नाम रहेगा। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे तो आपको यहाँ पे क्लियर कट क्या दिख रहा है, ध्यान से देखोगे तो आपको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट दिख रहा है। तो अभी इसमें करना क्या है, SHK stock का नाम है, डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पे देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आ रहा है, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट आ रहा है, और stock ने आज भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके अच्छे से ग्रीन कैंडल बनाई, तो वो अच्छा साइन होता है कि stock यहाँ से रिवर्स मार सकता है, क्योंकि ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के आसपास ही ग्रीन कैंडल बनता है, तो वो अच्छा साइन होता है। तो उसका क्या मतलब हुआ कि आपको तुरंत बाय करना है? नहीं, तुरंत बाय नहीं करना, अपने को टेस्ट करना पड़ेगा कि जो सपोर्ट लिया है उसका हाई ब्रेक होता है कि नहीं होता। जैसे ही हाई ब्रेक होगा तो अपने पोजीशन बनाएंगे और इसको अपना स्टॉप लॉस बना देंगे, यानी कि stock कल दोनों के बीच में ओपन होकर ऊपर का लेवल पहले ब्रेक करेगा तभी अपना कॉल एक्टिव होगा। तो अभी 190 के आसपास है, तो आपको करना क्या है, stock को 194 के ऊपर ही बाय करना है विद स्टॉप लॉस ऑफ 186।
अप साइड में 205 के टारगेट आने वाले एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है, लेकिन वेट करना पड़ेगा। आपको देखना है कि कल stock 194 और 186 के बीच में ओपन होना चाहिए और उसके बाद पहले 194 का लेवल क्रॉस करना चाहिए, तभी आप नीचे का स्टॉप लॉस लगा पाओगे। अगर कल समझो कि stock दोनों के बीच में ओपन हुआ और stock सीधा वन एक सौ अस्सी तक आ गया नीचे की साइड, तो वो अपना इनवैलिड सेटअप हो जाएगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो अपना पहला stock हो गया जिसमें आपको पोजीशन बनानी है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है, उसके बाद पोजीशन बनानी है। अभी गाइज मैं आपको दूसरा stock बताऊंगा जिसका नाम है RELIANCE। RELIANCE में आप ध्यान से देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर है RELIANCE का सप्लाई जोन था, उसके बाद इसको आप ब्रेकआउट कैंडल बोलोगे तो ब्रेकआउट कैंडल के बाद सप्लाई जोन डिमांड जोन में कन्वर्ट हो जाता है। तो नेक्स्ट कैंडल देखो नीचे आई, फिर से डिमांड जोन लेके ऊपर गए, फिर से नीचे आए, फिर से ऊपर गए, फिर से नीचे आके भी यहाँ से भी ऊपर जा सकती है। अगर ऊपर गई तो ये लेवल के ऊपर जा गई तभी अपने पोजीशन बनाएंगे, अदरवाइज stock में और गिरावट नीचे की साइड भी आ सकती है। तो अभी आपको करना क्या है, दो लेवल आपको मिल गए, दोनों के बीच में stock ओपन होना चाहिए और ऊपर का लेवल पहले ब्रेक करेगा तभी अपने पोजीशन बनाएंगे। तो अभी 2803 के आसपास stock चल रहा है, तो आपको 2842 यानी कि 2842 के ऊपर पोजीशन बनानी है, तब आपको स्टॉप लॉस लगाना है, 2783 का स्टॉप लॉस लगाना है और अपसाइड में 2920 के टारगेट एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है। 2842 के ऊपर जाएगा उसके बाद ही आपको कॉल एक्टिव काउंट होगा, वो आपको ध्यान में रखना है। अभी गाइस तीसरा stock बताऊंगा जिसमें आपको पोजीशन बनानी है, stock का नाम है jublingrea। तो इसमें आपको करना क्या है, आप ध्यान से देख सकते हो। तो jublingrea में करना क्या है, डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, stock का नाम यहाँ पे देख सकते हो। तो आप ध्यान से देखोगे तो stock में आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे सप्लाई जोन डिमांड जोन तो दिख रहा है, यहाँ पे देखो stock का सप्लाई जोन है, यहाँ पे भी stock का सप्लाई जोन है। इसको आप ब्रेकआउट कैंडल बोलोगे तो अभी जो भी सप्लाई जोन है यहाँ पे, उसके बाद डिमांड जोन में कन्वर्ट हो गया है। देखो stock नीचे आया, फिर से stock ऊपर चला गया, फिर से नीचे आया। अभी नॉर्मली आप यहाँ पे सीधा बाय कर सकते हो, लेकिन अपने रिवर्सल का वेट इसलिए करेंगे क्योंकि ये setup buy buy on dip with ADX क्या इंडिकेट कर रहा है कि stock मैक्सिमम यहाँ तक गिर सकता है, यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है, लेकिन अभी भी किया नहीं है, इसलिए अपने वेट एंड वॉच करेंगे और उसके बाद ही अपने बाय करेंगे। और नीचे से देखोगे तो ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट आ रहा है और यहाँ पे भी stock को ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, तो यहाँ से stock में बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है, लेकिन अपने वेट एंड वॉच करेंगे उसके बाद ही पोजीशन बनाएंगे। तो सीएमपी कितना है, 523 के आसपास है। तो आपको ये stock का पोजीशन बनानी है, 537 के ऊपर जाएगा तभी पोजीशन बनानी है विद स्टॉप लॉस ऑफ 519 का। 555 के टारगेट एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है। ये जो एरिया है वहां तक stock फिर से जा सकता है। तो ये अपना कौन सा stock हो गया, तीसरा stock हो गया जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। अभी गाइज मैं आपको चौथा stock बताऊंगा जिसका नाम रहेगा granules. तो granules में क्या हो सकता है, आप ध्यान से देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर अपने सॉरी वीकली चार्ट में ये एनालिसिस करेंगे। पहले भी ये stock को रेकमेंड कर चुके हैं। granules यहाँ पे देखोगे तो रिजेक्शन एरिया रिजेक्शन एरिया उसके बाद Breakout के बाद यहाँ पे देखो stock मल्टीपल सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से भी बाउंस बैक कर सकता है। अभी आप देखो यहाँ पे अपने रिवर्सल का वेट नहीं कर रहे क्योंकि ये वीकली चार्ट है। वीकली चार्ट में सप्लाई डिमांड सेटअप ऑलरेडी अच्छे से काम करता है तो वहाँ पे आपको रिवर्सल का बिल्कुल वेट नहीं करना, आप वहाँ पे पोजीशन सीधा भी बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, रिवर्सल एरिया अपने को पता चल गया 408 से लेके 399 का। वो कैसे? क्योंकि ये सप्लाई जोन था, Breakout कैंडल के बाद देखो यहाँ पे stock आया, फिर से रिवर्स मारा, फिर से stock नीचे आया, फिर से रिवर्स मारा, फिर से नीचे आया, रिवर्स मारा। तो यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट भी आ रहा है और वीकली चार्ट में देखो ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट आ रहा है। तो बहुत हाई चांस है कि stock यहाँ पे कहीं ना कहीं रिवर्स मार के फिर से stock ऊपर चला जाए। इसलिए आप यहाँ पे बिंदास यहाँ पे पोजीशन बना सकते हो। ये आपका स्ट्रॉन्ग रिवर्सल एरिया है जो स्टॉप लॉस होने के बहुत कम चांस है। तो अभी granules में सीएमपी कितना है, 409 के आसपास है। तो आपको ओपन प्राइस पे पोजीशन बना सकते हो। 399 का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। 425 के टारगेट एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है। granules में वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस किया और क्लियर कट आपको दिख रहा है, यहाँ से stock में रिवर्सल आने के चांसेस 90 परसेंट है। तो गाइज मैंने आपको टोटल चार stock बताया, चारों stock अच्छे हैं। उसमें तीन stock है जो डेली चार्ट के ऊपर है और एक stock है जो वीकली चार्ट के ऊपर है। पहला stock है SHK Kelkar, S H Kelkar यानी कि आपको वेट करना है, कंडीशनल बाइंग है। RELIANCE में भी कंडीशनल बाइंग है, जुबलिएंट इंग्रीविया में भी कंडीशनल बाइंग है और granules एक ऐसा stock है जो आपको ओपन प्राइस पे पोजीशन बनानी है। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करके गाइज पूछ सकते हो। Thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।